सुप्रभात बच्चों एवं अभिभावगर हिंदी साहित्यकशाती में आप सब का स्वागत है आज हम लोग हिंदी पाठ्थ पुस्तक से पाठ्थ सोलग एक्ता में शक्ति पढ़ेंगे एक्ता में शक्ति का अर्थ क्या है बच्चों? मैं बताती हूँ एक्ता में शक्ति है यह तहावत विश्त्रित रूप से इस्तिमाल किया जाता है अगर हम एक साथ मिलकर किसी काम को करते हैं तो वह काम बहुत जल्दी हो जाता है अगर हम उसी काम को अकेले करते हैं तो बहुत ही समय लग जाता है संसान में रहते हुए कोई भी व्यक्ति चाहे वह कितना ही धनवान, बलवान या बुधिमान हो अकेले ही अपनी अवश्यक्ताओं को पुरा नहीं कर सकता है वह दूसरों के सहयोग से ही अपनी अवश्यक्ताओं को पुरा कर सकता है इस प्रकार मिल जुलकर कार्य करने की शक्ति को एक्ता कहते हैं ये एक कहावत एक्ता में शक्ति केवल इंसानों पर नहीं बलकि अन्य जीव जन्तुओं पर भी बराबर लागू होता है तो चलिए बच्चों, अब मैं पाठ में आए कठीच शब्दों का अर्थ श्वेदपर पर बताऊंगी साथ ही साथ उन शब्दों से वाक्य बनाना भी बताऊंगी आप लोग श्वेदपर पर भ्यान देंगे शब्दार, खूब, खूब का अर्थ होता है बहुत हम लोग खूब से वाक्य बनाएंगे मिठ्व बड़े होकर तुम आस्मान में खूब उरां भरना सिवाय, सिवाय का अर्थ होता है अतीरित अब हम लोग सिवाय से वाक्य बनाएंगे सब्र करने के सिवाय, अब मेरे पास कोई उपाय नहीं है संध्या, संध्या का अर्थ होता है शाम अब हम लोग संध्या से वाक्य बनाएंगे संध्या समय रां के घर वाले उसे घूंडते हुए आये सुस्ताना ठतावट दूर करने के लिए आराम करना सुस्ताना से वाट्य बनाएंगे हमें काम करने के बाद सुस्ताना चाहिए शमा का अर्थ होता है माफी शमा से वाट्य बनाएंगे मिठ्धु तोते ने अपने माँ का पिता से शमा मांगी बाग का अर्थ होता है बगीचा बाग में बहुत सारे फूल खिले है अब भ्यान देंगे बच्चो इस चीत्र को देख रहे हैं आप लोग इस चीत्र में एक पेड़ है पेड़ पर घोसला है यहां कुछ तोते हैं कुछ पक्षी भी है और एक साप भी है अब हम लोग पाठ को समझेंगे आप लोग भी अपनी पुस्तक को निकाल लेंगे एक बाग में बाग का अर्थ होता है बगीचा एक आम का पेड़ था उस पेड़ पर बहुत सारे तोते रहते हैं उनमें एक ननहा सा तोता जिसका नाम मिठु था अपने माता-पिता के साथ रहता था उसे उरने का बहुत शौक था वो भी खुले आसमान में विचरन करना चाहता था वो अपने घोशनेस से निकल कर उरने ही वाला था कि परोस में रहने वाली चिनकी चाची ने उसे उरने से मना किया लेकिन चिनकी चाची का मना करना मिठु को अच्छा नहीं लगा तक चुन्मुन्चिडिया ने उसे समझाया मिठु बरों की बात माननी चाहिए अभी तुम तो बहुत ही छोटे हो जब बड़े हो जाओगे तक तुम उरना मिठु उन्दोमों की बात सुनकर गुसा होकर अपने घोशले में चला गया शान के समय उसने घुसे में अपने माता पिता से कहा कि मुझे अब इस पेड़ पर नहीं रहना है हमें ऐसे पेड़ पर रहना है जहां किसी का घोशला नहों यहां के पक्षी बहुत ही बुरे हैं सभी मुझे डाटते हैं उसके माता पिता ने मिठु को समझाते हुए कहा ऐसा नहीं सोचते मिठु मिल जुलकर रहने में ही हमारी ताकत है वे सब तुमसे प्यार करते हैं जानते हो बच्चो उसके बाद क्या हुआ एक दिन मौका देखकर मिठु गोसले से निकल कर उड़ने की कोशिस करने लगा लेकिन थोड़ी दूर उड़कर बार बार वर गिर जाता था वो ठक कर एक डाल पर सुस्ताने लगा तभी उसने देखा कि एक साफ जिब लपलपाता हुआ उसकी ओर आ रहा था मिठु साफ को देखकर ढर गया और जोर जोर से चिलाने लगा मिठु की आवाज सुनकर चुन्मुन मौसी चिंकी चाची और उस पेड के सभी बक्षी मिठु को मुसीबत में देखकर जोर जोर से शोर मचाने लगे इतने सारे पक्षियों को देखकर साफ घबरा गया सभी पक्षियों ने अपनी चोच मार मार कर साफ को लगू लुहान कर दिया तब तक मिठु के माता पिता भी वहाँ आ गये उन दोनोंने मिठु को समझाया कि मिलजुल कर रहने में हमारी इतनी बड़ी शक्ती है एकता की शक्ती के आगे कोई नहीं टिक सकता तब जाकर मिठु को बात समझ में आई मिठु ने अपने माता पिता से शमा मांगी बच्चो इस कहानी समझ में आई इस पार्ट से हमें क्या शिक्षा मिलती है बच्चो इस पाट से हमें यह शिक्षा मिलती है कि एकता में बहुत शक्ती है इसलिए हमें आपस में मिल जुलकर रहना चाहिए आया बच्चों समस्में आप लोग पाट को अच्छी तरह बार बार पढ़ते वे शब्दार तथा प्रश्णोतर को यार करेंगे पाट से संबंधित सभी कारियों को आपके विद्याले के वेबसाइट पर डाल दिया जाएगा कृप्या अभिभावत बच्चों की मदद करें धन्यवाद